भारत चीन सीमा से सटे दारमा घाटी इलाके में सड़क का निर्माण किया जा रहा है। अधिकारियों के मुताबिक इस इलाके में सड़क बनने से लोगों को वो जरूरी सुविधाएं मिलेंगी जिससे अब तक यहां के लोग महरूम थे, जबकि ये सड़क सीमा सुरक्षा के लिहाज से भी बेहद महत्वपूर्ण होगी।
ये तस्वीरें दारमा घाटी की हैं, जो भारत चीन सीमा से लगी हुई है। खास बात यह है कि सामरिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण इस इलाके में प्राकृतिक संसाधनों की कोई कमी नहीं है, लेकिन सड़क जैसी मूलभूत सुविधाओं से महरूम होने के चलते ये इलाका विकास से कोसों दूर है। लेकिन अब जब सोबला से तेदांग तक सड़कें बनाई जा रही हैं, तो इस इलाके में जरूरी सुविधाएं पहुंचने की उम्मीद बढ़ गई है। वहीं अधिकारियों का दावा है कि सीमा सुरक्षा के लिहाज से भी ये सड़कें बेहद अहम होंगी।
दारमा वैली में हमने ये देखा कि कई अपार संभावनाएं हैं कृषि की, हॉर्टिकल्चर की, अन्य प्लांटेशन वगैरह की, even cold water trout farming, fish farming वगैरह की काफी संभावनाएं हैं और उसको हम लोग उसमें आगे कार्रवाई कर रहे हैं।
भारत चीन सीमा से सटे इस इलाके में सोबला से बर्लिंग तक सड़कें बन भी चुकी हैं, जबकि सोबला से तेदांग तक पैंतीस किलोमीटर सड़क का निर्माण होना है, जिसका जिम्मा सी पी डब्ल्यू डी को सौंपा गया है और अब तक दस किलोमीटर सड़क का निर्माण कार्य अंतिम चरण में है। वहीं अधिकारियों का दावा है कि सड़क की गुणवत्ता को लेकर कोई कोताही नहीं बरती जाएगी, जिसके लिए कार्यदायी संस्था को जरूरी निर्देश दिए गए हैं।
कुछ जगहों पे जहां पर कि क्रोनिक स्लाइड जोन बनने की संभावना है, साथ ही पानी आता है, उन जगहों पे आर सी सी रपटा बनाने और अन्य कार्य कराने के निर्देश दिए गए हैं। उनके द्वारा ये कार्य किया जा रहा है और अगले बरसात तक इस तरह के जो भी सुरक्षात्मक कार्य हैं उसको पूरे कर लिए जाएंगे ताकि रोड बहे नहीं।
इस सड़क के बन जाने के बाद ये सीमांत क्षेत्र मुख्य मार्गों से जुड़ जाएगा, जिसका फायदा यहाँ के लोगों को मिलेगा। दरअसल यहाँ की ज्यादातर आबादी कृषि से जुड़ी हुई है। ऐसे में इस सड़क के निर्माण के बाद स्थानीय उत्पादों को बाजार तक पहुंचाने में भी सुविधा होगी। वहीं मूलभूत सुविधाओं के अभाव में इस इलाके से हो रहे पलायन पर भी रोक लग सकेगी, जबकि यहां रह रहे लोगों के जीवन में सुधार आएगा। पिथौरागढ़ से कोमल मेहता के साथ bureau report, India twenty four seven.